Hello and welcome to iLeana Tech. तो आज की जो हमारी वीडियो है वो है हमारी epunjab school web portal पर। इस वीडियो के थ्रू मैं आपको बताऊंगा कि जो एक न्यूज़ सर्कुलर आया है जिसमें हमने आंगनबाड़ी की जो डिटेल है वो अपलोड करनी है वहां पर epunjab school में, तो वो आप कैसे करोगे उसके रिगार्डिंग सारी की सारी जो डिटेल होगी मैं इस वीडियो के थ्रू मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो को शुरू करने से पहले प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे यूट्यूब चैनल iLeana Tech को, और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ कुछ ये वाली लेटर की। ये लेटर एक सर्कुलेट हुआ है कि जिस पे लिखा हुआ है कि epunjab school web portal ਤੇ ਨਵੇਂ लॉन्च ਕੀਤੇ ਗਏ pre primary and co located Anganwadi centre E C C E संबंधी सूचना अपलोड करने संबंधी। तो इसमें जो आपका एक न्यू जो पोर्टल वहां पर लॉन्च हुआ है वहां पर आपने ये डिटेल सारी की सारी वहां पर फिल करनी है, जिसमें आपने जो को लोकेटेड आंगनबाड़ीज हैं उनको आपने वहां पर क्या करना है, फिल करना है। इसमें यहाँ पर स्पेशली मेंशन किया हुआ है कि जिस संबंध में जिक्र है कि epunjab school web portal ਤੇ ਨਵਾਂ pre primary and co located Anganwadi centre ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਕੇਵਲ ਕੋ ਲੋਕੇਟਡ ਆਂਗਣਵਾੜੀ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਕੰਪੋਨੈਂਟ ਦਾ ਡਾਟਾ ਇਕੱਤਰ ਕੀਤਾ ਜਾਣਾ ਹੈ। तो इसमें सिर्फ और सिर्फ वो आपने आंगनबाड़ी की डिटेल देनी है जो को लोकेटेड है। तो epunjab portal ਤੇ को लोकेटेड आंगनबाड़ी ਸੰਬੰਧੀ ਭਰੇ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਵੇਰਵੇ ਦੀ ਸੂਚਨਾ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਵਾਈ ਜਾਣੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਲਈ ਇਹ ਯਕੀਨੀ ਬਣਾਇਆ ਜਾਏ ਕਿ ਲੋੜੀਂਦੇ ਸਹੀ व दुरुस्त ਵੇਰਵੇ ਹੀ ਭਰੇ ਜਾਣ। सो जो इन्फॉर्मेशन है वो आपने बिल्कुल एक्यूरेट फिल करनी है। ये कैसे फिल करेंगे उसके लिए आपने जो अपना epunjab school web portal है आपने वहां पर जाना है। यहाँ पर मैं epunjab school web portal पर जाता हूँ। यहाँ पर मैंने लॉगिन किया हुआ किसी एक स्कूल अकाउंट में, एंड then यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि आपने क्या करना है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको मिलेगा एक अप्लाई सेक्शन। अप्लाई सेक्शन में आपको मिल जाएगा, देखिए यहाँ पर early childhood care and education E C C E, यहाँ पर लिखा हुआ है pre primary and co located Anganwadi centre. यहाँ पर आपने क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे इसका जो परफॉर्मा होगा वो आपके सामने क्या करवा देगा, वो डिस्प्ले करवा देगा। यहाँ पर आपने डिटेल फिल करनी है। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, pre primary and co located Anganwadi centre. Basic information में आपके स्कूल का नाम आ जाएगा, ठीक है, आपके ब्लॉक का नाम आ जाएगा, आपके क्लस्टर का नाम आ जाएगा, आपके स्कूल का नाम आ जाएगा। अब यहाँ पर देखो नीचे क्या लिखा हुआ है, early childhood care and education information format. तो यहाँ पर आपने वो इंफॉर्मेशन फिल करनी है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर सबसे पहले इन्होंने कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं, इन क्वेश्चंस के आपने यहाँ पर आंसर देने हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है is there an Anganwadi centre within the school. क्या स्कूल के अंदर, स्कूल के बाहर की बात नहीं कर रहा वो, स्कूल के अंदर क्या कोई आंगनबाड़ी सेंटर चल रहा है? तो अगर तो चल रहा है, अगर तो नो है तो वहां पर आप नो फिल करोगे। अगर यस है तो आपने यह क्या करना है, यहाँ पर यस फिल करना है। जैसे आप यस फिल करोगे तो यहाँ पर फर्दर जो उसकी इंफॉर्मेशन होगी वो यहाँ पर डिस्प्ले करवा देगा। जैसे कि कोड ऑफ आंगनबाड़ी, आंगनबाड़ी का कोड क्या है, how many Anganwadi centres are in the school, कितने सेंटर चल रहे हैं स्कूल के अंदर, how many Anganwadi workers are in the school, school में कितने वर्कर हैं, how many anganwadi helpers, तो कितने हेल्पर हैं, ये सारी की सारी डिटेल आपने फिल करनी है। और एज थ्री से लेके सिक्स तक कितने बच्चे वहां पर आंगनबाड़ी में एनरोल हुए हैं।
ये सारी इंफॉर्मेशन फिल करने के बाद नीचे लिखा हुआ है is Anganwadi and pre primary room same, क्या आंगनवाड़ी का और Pre-Primary का रूम सेम है? तो ये आपने यहाँ पर येस नो में फिल करना है। सेम एज इट इज, ये सारे के सारे जो आपके कॉलम है इन कॉलम्स को आपने अच्छी तरह से रीड करके यहाँ पर जो इन्होंने आंसर लिखा हुआ है वो आपने यहाँ पर येस नो में फिलना है। यहाँ पर जैसे कि लिखा हुआ how many children are enrolled in nursery class में आपके पास कितने बच्चे हैं, एलकेजी में कितने बच्चे हैं, यूकेजी में कितने बच्चे हैं, उनकी डिटेल यहाँ नंबर्स में आएगी। उसके बाद ये सारी की सारी जो इन्फॉर्मेशन है, जैसे कि आपके स्कूल में Pre-Primary के लिए जो है वो एलईडीज हैं, एलसीडीज हैं, या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर के रिगार्डिंग जो Pre-Primary क्लासेस हैं वहां पर स्विंग्स लगे हुए हैं, स्लाइड्स लगी हुई हैं, सीसाज लगे, फर्नीचर है, चेयर्स है, टेबल है, ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन जो है वो यहाँ पर आपने फिल करनी है। Do pre primary children come in school uniform, क्या वो बच्चे स्कूल यूनिफॉर्म में आते हैं? उसका जो does the school have health and hygienic facility. उसके बाद आपके पास और printed material like story books, cards, activity calendar, worksheet, ये सारे के सारे अवेलेबल है बच्चों के लिए। तो ये सारी की सारी जो इन्फॉर्मेशन है उसको आपने रीड करके वहां पर उसके एज it is information आपने क्या करनी है, फिल करनी है। ये सारी इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद आपने क्या कर देना है, इसको सबमिट कर देना, ये आपका रिकॉर्ड क्या हो जाएगा, सबमिट हो जाएगा। तो ऐसे आपने ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन को यहाँ पर फिल करना है। तो ये थी हमारी आज की वीडियो कि जो आपने ECCE के रिगार्डिंग जो Co Located आपके Anganwadi Center है उसकी जो डिटेल है वो आपने कैसे फिल करनी है। तो अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे यूट्यूब चैनल iLeana Tech को, और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you so much, जय हिंद।